हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे एक पोएम जिसका नाम है डेथ Be not proud, जिसे लिखा था जॉन डन ने। जॉन डन ने यहाँ डेथ के बारे में बताया है कि उसमें घमंड आ गया है, वो काफ़ी प्राउड फील कर रहा है, तो वो इस पोएम के द्वारा बता रहे हैं कि तुम ज़्यादा प्राउड में मत रहो, क्योंकि तुम्हारे आने से सिर्फ एक व्यक्ति हल्की सी निद्रा में जाता है और मॉर्टल से इंटरनल में बदल जाता है। और मौत क्या है, डेथ क्या है, कुछ भी नहीं, बस एक शांति भरा जीवन है। तकलीफ तो ज़िंदगी दे रही है। इसे होली सोनेट टेन के भी नाम से जाना जाता है और इसे लिखा गया था 1609 में, इसे पब्लिश कराया गया था 1633 में। यह एक पेट्रार्कन सोनेट है जिसमें आठ लाइनें होती है, ऑक्टिव होता है और सेस्टेट होता है, यानी सिक्स लाइनें होती है। इसकी राइमिंग स्कीम की बात कर ली जाए तो वो है A B B A A B B A C D D E E और इसमें आयबिक पेंटामीटर का यूज़ किया गया है और किस तरह बताया गया है कि डेथ को ज़्यादा प्राउड नहीं करना चाहिए। उनसे लोग ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा डरते हैं और उसको ही आने से हम घबरा जाते हैं, तो इस वजह से उसमें घमंड आ गया है। आइए दोस्तों देखते हैं इस पोएम को, पर पहले हम इस पोएट के बारे में जान लेते हैं। तो जॉन डन, जॉन डन का जन्म हुआ था 22 जनवरी 1572 में और इनकी डेथ हो गई 31 मार्च 1631 में। यह इंग्लिश मेटाफिजिकल पोएट रहे। इन्हें सोनेट लिखने के नाम से भी जाना जाता है, यानी इन्होंने सोनेट्स भी लिखे, लव पोएम्स लिखा, रिलीजन्स पोएम लिखे, एलिजीज, सॉन्ग्स एंड स्टेशरी सरमन्स भी किए। और इनकी फेमस वर्क में आज की पोएम है, यानी कि डेथ Be not proud है, वेलेंडिकेशंस हैं और अ फॉरबिडन मॉर्निंग भी, द फ्ले भी है और द गुड मोरो भी है। ये सारी पोएम्स इनकी फेमस पोएम्स हैं। तो आइए दोस्तों आज हम उन्हीं फेमस पोएमों से, फेमस वर्क से एक पोएम को उठाते हैं जिसका नाम है डेथ Be not proud. इसके लाइन बाय लाइन हम पढ़ेंगे और इसकी मीनिंग जानने की कोशिश करेंगे। Death be not proud, though some have called thee mighty and dreadful, for thou art not so, for those whom thou thinkst thou dost overthrow. Die not, poor death, not yet canst thou kill me. तो यहाँ पे पोएट सीधा डेथ को बोलते हैं कि हे मृत्यु, तुम इतना घमंड मत करो, माना कुछ लोगों ने तुम्हें माइटी और ड्रेडफुल माना है। माइटी का मतलब होता है शक्तिमान और ड्रेडफुल का मतलब होता है भयानक। माना तुम्हें कुछ लोगों ने शक्तिमान और भयानक कहा है, पर तुम ऐसा नहीं हो। For thou art not so, तुम ऐसा नहीं हो। For those whom thou thinkest thou dost overthrow, तुम जिन्हें लेकर जाती हो। डाई not poor death, वो मरते नहीं हैं। Nor yet canst thou kill me, और ना मैं मरूंगा जब तुम मुझे ले जाओगी। तो यहाँ पे पोएट डेथ को ही चैलेंज कर देते हैं कि हम लोग मरते नहीं हैं जब तुम ले जाते हो। तो क्या होता है, आइए जानते हैं। From rest and sleep which but thy picture be, much pressure than from thee much more must flow, and soonest our best man with thy do go, rest of their bones and souls delivery. From rest and sleep यानी आराम से और नींद से, which but thy picture be, यही तुम्हारी परछाई है, यही तुम्हारा तस्वीर है। And soonest our best man with thy do go, और जब हम सोते हैं तो हमें बेस्ट मैन यानी बहुत अच्छा एहसास होता है। और जिस तरह प्लेजर आता है, मच प्लेजर जो हमें फील होता है, उसी तरह नींद से भी होता है। तो उसी तरह मौत से भी होनी चाहिए, क्योंकि मौत में भी तो हम सोते हैं। And soonest our best man with thy do go, और जल्द ही हमारे बेस्ट मैन, हमारे अच्छे आदमी तुम्हारे साथ चले जाएंगे। Rest of their bones and souls deliver, और तुम बोन्स, उनकी जो हड्डियां हैं वो यहीं छोड़ोगी और उनका जो सोल आत्मा है उसे पकड़ोगी और कहीं डिलीवर कर दोगी। यानी तुम एक डिलीवरी बॉय हो जो आत्माओं को इस दुनिया से उस दुनिया में डिलीवर करते हो। Thou art slain to fade, change kings and desperate, and those with poison, war and sickness, devil and poppy or charms can make us sleep as well and better than thy stock. Why smell swellest thou then? Thou art slain to fade, यानी तुम्हारा आर्ट जल्द ही तुम्हारे काम आता है, क्योंकि किंग्स और जो रा, राजाएं होती हैं वो तुम्हें चांस देते रहते हैं, यानी वो जोखिम भरा काम करते रहते हैं। एंड दोज विथ पॉइजन, तुम पॉइजन की यानी जहर की दोस्त हो, क्योंकि पॉइजन की वजह से, जंग की वजह से और बीमार पड़ने की वजह से तुम्हारा काम बढ़ता है।
यानी मौत आती है और तुम्हारा काम शुरू हो जाता है। And poppy or charms can make us as well sleep, और जो ये पॉपी यानी दवाइयाँ और ये जो चार्म्स हैं वो भी हमें सुला सकते हैं, यानी मृत्यु दे सकते हैं। And better than thy stroke, और ये जो दवाइयाँ हैं या पॉइजन है या जंग है या बीमारी है, ये सब चीज़ें हमें आराम से तुमसे बेहतर मार सकती है, यानी डेथ दे सकती है, मतलब आराम से डेथ देती है। वाई स्मॉल दाउ then, तो फिर तुम इतना घमंड क्यों पाल रही हो। यहाँ पे पोएट अलग-अलग तरह से मरने की चीज़ें बताते हैं और आराम से मरने की, तो फिर डेथ इतना घमंडी क्यों है। One short sleep we wake internally and death shall be no more, death thou shalt die. One short sleep past, यानी एक छोटी सी नींद अगर हमें आती है तो हम तुरंत इंटरनली जग जाते हैं, और and death shall be no more, और फिर मृत्यु नहीं आती है, no more. Thou shalt die, तो फिर तुम इतना घमंड क्यों करती हो। तो यहाँ पे पोएट लास्ट की टू लाइन में ये लिख रहे हैं कि जब आपको छोटी सी नींद आती है और आप मर जाते हैं, तब वो जो डेथ है वो भी आपके सामने आने से डरेगी, क्योंकि उसे लगेगा कहीं वो अब भी आपकी तरह मर ना जाए। तो यहाँ पे इस पोएम में पोएट बस हमें यह बताना चाह रहे हैं कि जो डेथ को घमंड हो गया है, जिसके कारण हम उससे डर रहे हैं कि हम उसके सामने जाएंगे तो हम डेथ हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पे यमराज की बेसिकली बात हो रही है दोस्तों। तो यमराज से हम डरते रहते हैं कि वो आएंगे तो हमें मार देंगे, पर ऐसा ज़रूरी नहीं है। डेथ से हमें डरना नहीं चाहिए, क्योंकि जब डेथ आएगी तो हम आराम से मरेंगे। डर डर के मरने में क्या है। और, और भी चीज़ें हैं जो हमें शांति से मरने में मदद कर सकती है। तो इसलिए हमें डरना नहीं चाहिए, हमें जब तक जीना है शांत से जीना चाहिए, क्योंकि डेथ तो एक दिन आएगी और बड़े आराम से आएगी। यही थी दोस्तों Death Be not proud, जिसे लिखा था जॉन डन ने। आपको यह पोएम कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपने मुझे पूरा सुना इसके लिए धन्यवाद। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट स्टोरी में, तब तक के लिए जय हिंद।